वी एसन प्राइम की खास रिपोर्ट में आपका स्वागत है नाजरीन मैं हूँ आपकी होस्ट अनाया और आज हम आपके लिए एक अद्भुत खबर लेकर आए हैं जो आस्था भाक्ती और चमतकारों से जुड़ी है मद्य प्रदेश के मनसौर शहर से हमारे जिला समवाद दाता प्रमोड भवालकर और सिटी रिपोर्टर वनिता हुपिले की एक विशेश रिपोर्ट मनसौर में स्थित्मा नालचा माता मंदर परिसर में हर साल नवरातरी के समापन के बाद दशहरे की दिन एक अनोखा चूल कार्यक्रम आयोजित किया जाता है इस आयोजन में भख्त गन जलते हुए धधकते अंगारों पर नंगे पैर चलकर अपनी भख्ती और आस्था का प्रदर्शन करते हैं कई वर्षों से चलिया रही इस प्रथा में भख्त अपनी मनो कामनाओं की पूर्ती के लिए अंगारों पर दोरते हैं मा के प्रती उनकी अटूट श्रद्धा और विश्वास का ये जीता जाकता उदाहरन है कुछ भख्तों का मानना है कि जब वे इन अंगारों पर चलते हैं तो मा नालचा का साक्षात आशिरवाद उन्हें प्राप्त होता है इस चमतकारिक कार्यक्रम को देखने के लिए हजारों की संख्या में लोगमंदर परिसर में एकत्रित होते हैं दोल नगारों की थाप के बीच भाक्त गन्मा नालचा का नाम लेकर इस धधक्ते चूल पर दौर लगाते हैं और यह मानिता है कि कोई भी चोटल नहीं होता यह माता का आशिरवाद है कि कोई भाक्त कभी भी अंगारों से घायल नहीं होता और यही आस्था हर साल हजारों श्रद्धालूं को इस आयोजन में सम्मिलित होने के लिए प्रेरित करती है मा नालचा माता के भाक्त मानते हैं कि यहां आकर उनकी हर मनों कामना पूरी होती है नवरात्री के साथ साथ साल के बारहों महीने यहां श्रकधालूं की भीर लगी रहती है तो नाजरीन ये थी मा नालचा माता के चूल कार्यक्रम की खास जलक जो हमें सिखाती है कि आस्था और भक्ती के बल पर इंसान संभव को भी संभव कर सकता है VSM Prime के साथ बने रहिए आगे और भी खास खबरे लाते रहेंगे